Hello friends, Seema boutique YouTube channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए फिर से एक नए neckdesign की वीडियो लेकर आई हूँ। तो देखिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। ये हमारी कुर्ती है जिसका तीरा चौदह इंच है। ये ऐसे डबल फोल्ड में है। अब हमने ये बुकरम ली है जिसकी लंबाई बारह इंच है और ऐसे चौड़ाई सात इंच है। इसको बीच से हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे और अब इसके ऊपर हम मार्किंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम पौने तीन इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ पर हम दो इंच पर निशान लगाएंगे और बंद वाली साइड में हम साढ़े तीन इंच पर निशान लगाएंगे और फिर दो इंच पर निशान लगाएंगे। तो देखिए यहाँ से हम हमारा दो इंच है और यहाँ आगे हम एक इंच पर निशान लगा लेंगे और यहाँ भी एक इंच पर। और अब ऐसे हम इसे राउंड शेप में मिला लेंगे। अब इसके साथ हम दो दो इंच पर निशान और लगाएंगे और इसे भी हम ऐसे राउंड शेप में मिला लेंगे और फिर इसके साथ एक इंच पर निशान लगाएंगे। और इसे भी हम राउंड शेप में मिलाकर फिर इसे हम कटिंग करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, ऐसे ही आपको मार्किंग कर लेनी है और फिर बुकरम को कट करना है। तो देखिए ऐसे हमारे पास दो नेक कट के रेडी हो गए हैं। मैंने इनको नंबरिंग कर दिया है। सबसे पहले हम नेक नंबर वन को यूज करेंगे और इसे फैब्रिक के साथ ऐसे अटैच कर लेंगे। ये हम बड़ी चाल से अटैच कर रहे हैं। अब इसे हम अपनी कुर्ती के साथ अटैच करेंगे। तो देखिए कुर्ती का सीधा वाला पार्ट हमने ऊपर की साइड रखना है और नेक को ऐसे रखते हुए हम सिलाई लगाएंगे। इसके एक साइड में हम आलपिन लगा लेंगे और एक बीच में लगा लेंगे ताकि हमारा नेक है वो इधर उधर नहीं हो। और अब हम सिलाई लगाएंगे। यह सिलाई हम बारीक चाल से लगाएंगे और बुकरम के ऊपर से नहीं लगाएंगे, बिल्कुल बुकरम के साथ साथ लगाएंगे। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कटिंग कर लेंगे। लगभग एक बूट की दूरी से हमने कटिंग करना है और फिर ऐसे कट्स के निशान लगाने हैं। और अब हम इस कपड़े को ऐसे पलट कर इसके ऊपर प्रेस कर लेंगे।
तो देखिए हमने इसे पलट लिया है। अब हमने दो पट्टी ली है, दोनों का कलर अलग अलग है। देखिए ये सवा सवा इंच की पट्टियाँ हैं, इनके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए हमने मशीन में डबल कलर का ही धागा रखा है। ऊपर हमने ब्लैक धागा रखा है तो ऊपर हमारी ब्लैक पट्टी है और नीचे येलो रखा है तो नीचे हमारी येलो पट्टी है। ऐसे हम सिलाई लगाएंगे। लगभग आधा इंच की दूरी पर हम दो सिलाई लगा लेंगे और अब जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कटिंग कर लेंगे। तो ऐसे कटिंग करने के बाद हम पट्टी को सीधा करेंगे। तो देखिए इसे हम सुई धागे की हेल्प से सीधा करेंगे, जो काफ़ी आसानी से सीधी हो जाएगी। तो देखिए हमारी पट्टी सीधी हो गई है। अब इसके ऊपर हम दोनों साइड से किनारे की सिलाई लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जब भी आप इस टाइप की पट्टी रेडी करें तो उसमें आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि जो भी पट्टी में हम फैब्रिक यूज कर रहे हैं वे दोनों कलर के फैब्रिक सेम ही होने चाहिए। यदि रियोन है तो दोनों रियोन हो, कॉटन है तो दोनों कॉटन हो, यदि और कोई फैब्रिक है तो दोनों सेम ही होने चाहिए, तो हमारी पट्टी अच्छे से बन के रेडी होगी। यदि हमने अलग अलग फैब्रिक यूज कर लिया तो हमारी पट्टी अच्छी नहीं बनेगी। तो देखिए ऐसे हमने काफ़ी सारी पट्टी रेडी कर ली थी। अब हम नेक नंबर टू को लेंगे और इसे पेपर के ऊपर मार्क कर लेंगे। अब हम देखिए सभी पट्टियों को ऐसे कटिंग कर लेंगे। देखिए लगभग साढ़े तीन इंच की पट्टियां हैं। तो हमने सभी पट्टियों को बराबर बराबर कट कर लिया है। अब हम इन्हें पेपर के ऊपर लगाएंगे। तो देखिए येलो कलर को हमने ऊपर रखना है क्योंकि ये हमारी कुर्ती का कलर है। जो भी कलर आपकी कुर्ती का हो उस कलर को आपने ऊपर रखना है और दूसरे कलर को नीचे रखना है और बिल्कुल बीच में ऐसे ही रखते हुए सिलाई लगानी है। चाहे तो आप बीच का निशान भी लगा सकते हैं और ठीक उसी के ऊपर से सिलाई लगाएं। और सभी पट्टियों के बीच में हमने स्पेस रखना है। और ये पट्टियाँ हमने बारीक चाल से लगानी है।
तो देखिए, जब भी हम पेपर की हेल्प से नेक को रेडी करेंगे तो हमारे नेक का छोटा बड़ा होने का कोई चांस नहीं रहेगा। बिल्कुल हमारा पैटर्न हमारे नेक के अकॉर्डिंग ही बन के रेडी होगा। ऐसे हमने सभी पट्टियों को लगा लेना है। अब हम इन पट्टियों को ऐसे पलटेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए, जो ये सिलाई हम लगा रहे हैं ये हमारी जो मार्किंग का निशान है उससे बाहर की साइड लगा रहे हैं, ताकि इसे हम अपनी कुर्ती के साथ अटैच करें तो जो हमारी सिलाई है वो अंदर की साइड चली जाए और बाहर की साइड दिखाई नहीं दे। तो देखिए, ऐसे हमने सभी पट्टियों को पलट लेना है और सिलाई लगा लेनी है। ऐसे एक साइड से पलटने के बाद हम दूसरी साइड की पट्टियों को पलटेंगे। तो ये ऐसे हम इसको पहले वाली से अपोजिट की साइड पलटेंगे। इसे हम ऊपर की साइड पलटेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। तो ऐसे हमने दोनों साइड से पट्टियों को पलट लिया है और सिलाई लगा दी है। अब इसे हम अपनी कुर्ती के साथ रेडी करेंगे। तो देखिए, जहाँ पर हमारा मार्किंग का निशान था ठीक वहीं पर हमने अपने कुर्ती के नेक को रखना है और यहाँ पर हम एक पिन लगा लेंगे ताकि जो हमारा नेक है वो आगे पीछे नहीं हो। और देखिए, ऐसे हम इसके ऊपर रखेंगे और फिर हम सिलाई लगाएंगे। यह सिलाई हमने बिल्कुल बारीक चाल से लगानी है और किनारे के साथ साथ लगानी है। तो देखिए, नेक के पैटर्न को हमने बिल्कुल एडजस्ट करके रखना है, इधर उधर नहीं जाने देना। और ठीक जो हमारा निशान था उसी के ऊपर से हमने सिलाई लगानी है। तो देखिए, ऐसे हमने सिलाई लगा ली है। अब हम पेपर को कटिंग करेंगे। अब हम इसकी कॉलर रेडी करेंगे। तो इसके लिए हमने 12 इंच लंबी पेस्टिंग ली है। ऐसे हमने अपनी नेक को मेजर कर लेना है और उससे लगभग 2 इंच छोटी हमने कॉलर ली है और इसकी चौड़ाई देखिए लगभग सवा इंच है। इसको ऐसे बीच से फोल्ड करते हुए हम ऐसे इसकी कटिंग करेंगे। कटिंग करने के बाद इसे हम फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। तो देखिए, ऐसे हमने इसे पेस्ट कर लिया है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को पीछे की साइड फोल्ड कर लिया है। अब हमने देखिए डोरी और लटकन पहले ही बना के रखे हैं। इनको देखिए हम यहाँ रखेंगे ऐसे डोरी को और फिर इसके ऊपर से हम सिलाई लगाएंगे ताकि जब इसे हम पलटें तो हमारी डोरी है ये बाहर की साइड आ जाए। आपको डोरी को बिल्कुल ऐसे ही रखना है जैसे मैंने रखा है। यदि आप बाहर की साइड से डोरी रख देंगे तो जब आप पलटेंगे तो डोरी अंदर की साइड चली जाएगी। तो आपको ध्यान रखना है कि डोरी को ऐसे ही रखना है जैसे मैंने रखा है। फ्रेंड, यदि आपको ये लटकन बनाने भी सीखने हैं तो आप बता दीजिएगा, कमेंट कर दीजिए, मैं इसकी शॉर्ट वीडियो डाल दूँगी और आप वो देख लेना। दूसरी साइड भी हम ऐसे ही अंदर की साइड से डोरी को रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे।
ऐसे सिलाई लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कटिंग कर देंगे। और अब हम अपनी कॉलर को ऐसे पलट कर इसके ऊपर अच्छे से प्रेस कर लेंगे। और अब हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए यह सिलाई हम बिल्कुल किनारे के साथ साथ लगा रहे हैं। ऐसे ही सिलाई लगा के हमने अपनी कॉलर को रेडी कर लेना है। अब इसे हम अपने नेक के पैटर्न के साथ अटैच करेंगे। तो देखिए नेक का भी हमने बीच का पॉइंट लेना है, लेकिन उससे पहले हमने जो ये पेपर है इसको निकाल लेना है ताकि हमारी कॉलर के अंदर नहीं जाए। तो देखिए मैंने पेपर को निकाल लिया है। अब हम अपनी कॉलर का भी बीच का पॉइंट लेंगे और नेक का भी। देखिए ये हमारा नेक का पॉइंट है और ये हमारी कॉलर का। दोनों मिड पॉइंट को हम ऐसे मिलाएंगे और सिलाई लगाएंगे। तो देखिए ऐसे ही हमने राउंड में लगाना है। तो हम छोटी-छोटी चलेंगे और फिर ऐसे फैब्रिक को घुमाएंगे। हमने सीधी लंबी चाल से सिलाई नहीं करनी, ऐसे छोटा-छोटा चलाना है और फिर नेक को ऐसे घुमाना है और कॉलर को भी, तब ये हमारी राउंड शेप में अच्छे से लगेगा। तो ऐसे घुमाते हुए हमने सिलाई लगानी है। जहाँ पर हमारा नेक ख़त्म हो जाता है वहीं पर हमने पक्का करके उतार लेना है मशीन को। फिर ऐसे ही हम दूसरी साइड में सिलाई लगाएंगे। फ्रेंड इसका बैक नेक आप चाहे जैसा भी बना सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। आप राउंड में, चौकोर जैसा भी आपको बनाना हो डिज़ाइन का आप बना सकते हैं, इसमें ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए ऐसी हमने कॉलर रेडी कर दी है। अब जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे अंदर की साइड फोल्ड करते हुए हम सुई धागे से ऐसे इसे फोल्ड कर देंगे। ऐसे पहले हम कच्चा कर लेंगे और फिर मशीन से सिलाई लगा देंगे। चाहे तो आप फैब्रिक ग्लू वगैरह से भी इसे चिपका कर और फिर सिलाई लगा लें।
तो देखिए ऐसे हमने सिलाई लगा दी है। अब हम जो पेपर है इसे हटा देंगे। तो देखिए हमारा नेक बन के रेडी हो गया है। तो फ्रेंड आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि हम नई वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। हम इस चैनल पर ऐसे ही नई नई वीडियो लाते रहते हैं। एंड तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।